Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल में होने वाली वन मित्र भर्ती के बारे में। तो जैसा कि आपको अभी तक पता चल गया होगा कि इस भर्ती पे फ़िलहाल कोर्ट की तरफ से स्टे लगा हुआ है और जो आगे की प्रोसेस होने वाली थी वो नहीं हो सकती है। तो इसकी जो अगली सुनवाई है वो 22 मार्च को होने वाली है। और ये भी आपको पता चल गया होगा क्योंकि मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि जो इंटरव्यू रखा गया था तो उस वजह से जो है वो इस भर्ती पे केस हुआ है। और इसमें क्या है कि जो वन विभाग है उनका कहना है कि ये कोई रेगुलर पोस्ट नहीं है, तो क्या इसमें मतलब जो रूल्स हैं वो रेगुलर पोस्ट वाले रहेंगे या नहीं रहेंगे, इसके लिए उन्होंने सरकार से भी क्लैरिफिकेशन मांगी है। और सरकार सरकार की तरफ से जब भी उनको क्लैरिफिकेशन मिलेगी तो आगे जो 22 तारीख को सुनवाई होगी तो वहाँ पे कोर्ट में वो बात रखी जाएगी। फिर देखते हैं कि कोर्ट की तरफ से क्या फ़ैसला आता है। और फिर क्या होगा कि मतलब 22 तारीख को, 22 मार्च को जो सुनवाई होने वाली है वहाँ से बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि क्या ये भर्ती इस साल कंप्लीट हो जाएगी या आशा वर्कर भर्ती की तरह लंबे समय के लिए कोर्ट में लटक जाएगी। बहुत सी चीज़ें अगली सुनवाई से क्लियर हो जाएंगी। तो ये चीज़ें हैं। बाकी वन विभाग ने तो ये कह दिया कि रेगुलर पोस्ट नहीं है, उन्होंने सरकार से क्लैरिफिकेशन मांग दी है। तो लास्ट हियरिंग में ये सब हुआ और अब देखते हैं नेक्स्ट हियरिंग में क्या होता है। जैसे कोई अपडेट आएगी तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।